नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए हैं। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए हैं दोस्तों चार बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है, छत्तीसगढ़ में 18 सीटों पर आज वोटिंग डाली जाएगी। हम आपको पूरी खबर बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, बिहार में कांस्टेबल और फायरमैन के 11865 पदों पर होने वाली भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। क्यों रद्द कर दिया गया है, इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, भारत में एक तिहाई शादीशुदा महिलाओं को उनके पति पीटते हैं। इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, Facebook ने बदले ऑफिस में होने वाले यौन उत्पीड़न के नियम। हम आपको पूरी खबर बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम आपको बताते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है छत्तीसगढ़ के बारे में। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं आज से चुनाव का जो पहला चरण है दोस्तों वह शुरू हो चुका है और छत्तीसगढ़ में 18 सीटों के ऊपर आज वोटिंग डाली जाएगी। दोस्तों हम आपको बताएं, सोमवार को नक्सल प्रभावित 8 जिलों के मतदाता मुख्यमंत्री रमन सिंह समेत 190 उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला आज सोमवार को करेंगे। दोस्तों हम आपको इस बात की भी जानकारी दें, पूरे राज्य में शांतिपूर्ण मतदान कराने के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजामात किए गए हैं और दोस्तों इस कड़े इंतजामात के कारण लगभग सवा लाख जवानों को तैनात कर दिया गया है। दोस्तों हम आपको बताएं, राज्य के जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी है सुब्रतो साहू ने रविवार को संवाददाता सम्मेलन में ये बात कही है कि पहले चरण में सोमवार को 18 विधानसभा क्षेत्रों में मतदान होगा। प्रथम चरण में 190 उम्मीदवारों का भाग्य का फैसला होगा। प्रथम चरण के निर्वाचन वाले 18 विधानसभा क्षेत्रों में से 10 विधानसभा क्षेत्रों में सोमवार को सुबह 7 बजे से लेकर 3 बजे तक वोट डाले जाएंगे। वहीं पर जो 8 विधानसभा क्षेत्र है उसके अंदर राजनांदगांव जिले के 5 और जो बस्तर जिले के 3 विधानसभा क्षेत्र शामिल है, वहां पर सुबह 8 बजे से 5 बजे तक वोट डाले जाएंगे। दोस्तों हम आपको बताएं, जो मुख्य चुनाव आयुक्त है दोस्तों छत्तीसगढ़ के, उन्होंने यह बात कही है कि विधानसभा क्षेत्र मोहला, मानपुर, अंतागढ़, भानु प्रतापपुर, कांकेर, केशकाल, कोंडागांव, नारायणपुर, दंतेवाड़ा, बीजापुर और कोंटा में सुबह 7 बजे से दोपहर 3 बजे तक मतदान होगा। वहीं विधानसभा क्षेत्र खैरागढ़, डोंगरगढ़, राजनांदगांव, डोंगरगांव, खूजी, बस्तर, जगदलपुर और चित्रकूट में सुबह आठ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक मतदान होगा। तो दोस्तों, हमने आपको पूरी खबर बताई है और हम आपको यह भी बताते हैं जो प्रथम चरण में कुल मतदान केंद्र बनाए गए हैं चार हज़ार तीन सौ छत्तीस और यहाँ पर कुल मतदाताओं की संख्या है इकतीस लाख अस्सी हज़ार चौदह, जिसके अंदर से पंद्रह लाख सत्तावन हज़ार चार सौ पैंतीस पुरुष मतदाता है और सोलह लाख बाईस हज़ार चार सौ बानवे महिला मतदाता है। दोस्तों, हमने आपको पूरी खबर बताई है और हम आपको बताएं दोस्तों, यह आज होने वाला है चुनाव और आज शुरू हो चुका है चुनाव। दोस्तों, हमने जो आपको स्थान बताए हैं, शहरों के नाम बताए हैं, विधानसभा क्षेत्रों के नाम बताए हैं। यदि आप यहाँ पर रहते हो तो हमने आपको टाइमिंग बताई है कि कौन से टाइम पे यहाँ पर मतदान शुरू होगा। तो दोस्तों, आप मतदान डालने के लिए ज़रूर जाइए, क्योंकि दोस्तों वोट हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। इसलिए दोस्तों हमको अच्छे उम्मीदवारों को वोट आज के दिन ज़रूर डालना चाहिए। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है बिहार से। हाँ दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार के अंदर कांस्टेबल और फायरमैन के ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंसठ पदों पर भर्ती परीक्षा होने जा रही थी। दोस्तों, इसके लिए एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए थे, लेकिन दोस्तों अब अंत के अंदर क्या होता है हम आपको बताएं, यह परीक्षा रद्द कर दी गई है। क्यों रद्द कर दी गई है दोस्तों, इसका कारण हम आपको बताते हैं। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं, परीक्षा रद्द होने के कारण जो दोस्तों छात्र है दोस्तों उनके अंदर गुस्सा फूट पड़ा है और दोस्तों वह काफ़ी नाराज़ बताए जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, central selection board of constable C S B C Bihar ने कांस्टेबल और फायरमैन के ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंसठ पदों पर जो भर्ती परीक्षा होने जा रही थी दोस्तों, उसको रद्द कर दिया गया है। हम आपको बताएं, उनतीस अक्टूबर को इस भर्ती की लिखित परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी हो गए थे और दोस्तों उनतीस अक्टूबर को दोस्तों हम आपको बताएं एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए और ये भर्ती परीक्षा होने जा रही थी दोस्तों कब, पच्चीस नवंबर को और दो दिसंबर को। हाँ दोस्तों, यह दो दिन यह भर्ती परीक्षा होने जा रही थी। दोस्तों हम आपको बताएं, यह भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई है। क्यों रद्द कर दी गई, इसके पीछे क्या कारण है? दोस्तों पहले हम आपको यह बता दें कि उनतीस अक्टूबर को दोस्तों इस भर्ती परीक्षा का जो एडमिट कार्ड है दोस्तों वह जारी कर दिया गया था और दोस्तों हम आपको बताएं पच्चीस नवंबर और दो दिसंबर को यह भर्ती परीक्षा होने जा रही थी। दोस्तों हम आपको बताएं, परीक्षा रद्द करने की जानकारी सीएसबीसी ने अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर डाल दी है। दोस्तों इसका जो डायरेक्ट लिंक है दोस्तों नोटिफिकेशन का, उसको हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दिया है। आप दोस्तों क्लिक करके खोलकर उसको देख सकते हो। दोस्तों हम आपको बताएं, यह परीक्षा बारहवीं पास के लिए निकाली गई थी और उम्र सीमा मांगी जा रही थी 18 से 25 साल तक। दोस्तों हम आपको बताएं यह क्यों रद्द कर दी गई है, क्योंकि दोस्तों कारण यह बताया जा रहा है कि कांस्टेबल बहाली मापदंडों में बदलाव करने के लिए यह फैसला लिया गया है। दोस्तों हम आपको बताएं कांस्टेबल के निन्यानवे सौ पद और फायरमैन के उन्नीस सौ पैंसठ पदों के ऊपर दोस्तों दस लाख अस्सी हज़ार उम्मीदवारों ने आवेदन किया था, जिसके अंदर से एक लाख छियानवे हज़ार आठ सौ पैंसठ उम्मीदवारों ने आवेदन फीस जमा नहीं करवाई थी। इस कारण इनके आवेदन रद्द कर दिए गए थे। और दोस्तों हम आपको बताएं इन पदों पर आवेदन करने के लिए आवेदन फीस भी मांगी गई थी, जिनमें जनरल ओबीसी उम्मीदवारों के लिए चार सौ पचास रुपये की फीस, एससी एसटी उम्मीदवारों के लिए एक सौ बारह रुपये की फीस तय की गई थी। दोस्तों अब यह देखना है कि सी एस बी सी जो है दोस्तों वह अब यह परीक्षा कब आयोजित करती है, नई डेट क्या देती है। जब भी दोस्तों नई डेट आएगी हम आपको अपडेट कर देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, भारत में एक तिहाई शादीशुदा महिलाओं को उनके पति पीटते हैं। इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, एक सर्वे किया गया था दोस्तों कि दोस्तों भारत में जो महिलाएं रहती है उनके पति उनको कितना प्यार करते हैं। और दोस्तों इसके बारे में जो रिपोर्ट आई है दोस्तों, इस रिपोर्ट में यह बात कही गई है कि दोस्तों एक तिहाई जो महिलाएं दोस्तों शादीशुदा महिलाएं दोस्तों उनको उनके पति पीटते हैं। हाँ दोस्तों वह हिंसा की शिकार होती है। और दोस्तों ताज्जुब की बात तो यह है कि हिंसा के शिकार होने के बावजूद भी दोस्तों यह महिलाएं दोस्तों अपने पति से शिकायत नहीं करती है या किसी से भी शिकायत नहीं करती है, कहती नहीं है कि उनको उनके पति पीटते हैं। दोस्तों हम आपको बताएं राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण एन एच एफ एस के चार आंकड़ों का हवाला देते हुए दोस्तों महज एक रिपोर्ट कही गई है। दोस्तों इस रिपोर्ट में क्या कहा गया हम आपको बताएं, पंद्रह से उनचास साल के आयु वर्ग की महिलाओं में से करीब सत्ताईस प्रतिशत ने पंद्रह साल की उम्र से ही हिंसा बर्दाश्त की है। हाँ दोस्तों इस प्रकार की रिपोर्ट आई है। दोस्तों हम आपको बताएं एक और तो भारत में आर्थिक विकास की दर अच्छी मानी जा रही है, यहाँ पर महिलाओं का सम्मान किया जा रहा है। और दोस्तों दूसरी तरफ जाति और लिंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है। दोस्तों हम आपको बताएं जो भी सरकार आती है दोस्तों उसको इस प्रकार का जो जाति के ऊपर दोस्तों या लिंग के ऊपर दोस्तों जो भेदभाव किया जाता है दोस्तों उसको दूर करना चाहिए। और दोस्तों हम आपको बताएं जो पंद्रह से उनचास साल की आयु वर्ग की महिलाएं दोस्तों जिनकी शादी हो जाती है दोस्तों इनके अंदर से जो सत्ताईस परसेंट महिलाएं दोस्तों उनके साथ हिंसा होती है। तो दोस्तों हम आपको बताएं महिलाओं को अब समझदार बनना होगा। महिलाओं के लिए कई हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिए हैं गवर्नमेंट ने। महिलाओं को उन हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन करके अपनी बात कहनी चाहिए और मदद मंगवानी चाहिए। हाँ दोस्तों, हम आपको इस बात की जानकारी दें क्योंकि दोस्तों जाति और लिंग के आधार पर सरकार का यह कहना है कि वह जाति और लिंग के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होने देगी। और दोस्तों आने वाले समय में यदि बीजेपी की गवर्नमेंट आती है 2019 में, तो दोस्तों मोदी जी का यही कहना है कि जो जाति और लिंग के आधार पर भेदभाव होता है वह उसको बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। तो दोस्तों आगे देखना है कि क्या होता है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, Facebook ने बदले ऑफिस में होने वाले यौन उत्पीड़न के नियम। हाँ दोस्तों, इस खबर के बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, जो भारत की नहीं पूरी दुनिया की जो दोस्तों सोशल नेटवर्किंग साइट है Facebook, दोस्तों अब Facebook के दफ्तर में जो भी महिलाएं या लड़कियां काम करती है दोस्तों, यदि उनके साथ कुछ गलत होता है दोस्तों, उनका यौन उत्पीड़न होता है, तो दोस्तों अब Facebook के अंदर आप शिकायत तो कर ही सकते हो और सीधे अब आप अदालत में भी जा सकते हो। हाँ दोस्तों, Facebook ने ये वाला नियम बदल दिया है। दोस्तों पहले क्या होता था कि किसी भी महिला के साथ Facebook के ऑफिस के अंदर छेड़छाड़ होती थी तो वह पहले ऑफिस के अंदर ही जो बड़ा अधिकारी होता था दोस्तों वहाँ पर शिकायत करती थी और दोस्तों उसके बाद जो भी वह फैसला लेते थे वही लास्ट फैसला होता था। लेकिन दोस्तों अब ऐसा नहीं होगा। हम आपको बताएं दोस्तों, अब जो भी महिलाएं या लड़कियों के साथ इस प्रकार का हादसा होता है, उनका यौन उत्पीड़न किया जाता है, तो दोस्तों अब वह सीधे अदालत में जा सकती है। हाँ दोस्तों, Facebook ने यह नियम अब बदल दिया है। दोस्तों इससे क्या होगा कि महिलाएं सीधे ही अदालत में जाके उन लोगों के खिलाफ, उन पुरुषों के खिलाफ केस दर्ज करवा सकेगी और अदालत अब उनको सज़ा दे पाएगी। दोस्तों अब इसमें किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, इस प्रकार के इल्ज़ाम अब नहीं लगेंगे। तो दोस्तों Facebook ने ये जो नियम बदला दोस्तों बहुत ही अच्छा नियम बदला है। दोस्तों इससे जो Facebook के अंदर काम करते हैं दोस्तों महिलाएं और लड़कियां, दोस्तों उनको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों यह हमारी आज की तमाम खबरें। आप हमारा जो चैनल आज खबर उसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।